जय हिंदू राष्ट्र। गांधी, गांधीवाद और उसकी पराजय पर ये चौथा एपिसोड आज मैं ले रहा हूँ। पिछले कुछ वर्षों से विश्व भर में राष्ट्रवाद की हिलोर आ गई है। भारत, श्रीलंका, बर्मा, चीन, यूरोप के विभिन्न देश, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में वामपंथी तथाकथित लिबरल, सेक्युलर जमात राजनीतिक बौद्धिक जगत में बुरी तरह से किनारे लगा दी गई है। कहीं राजनीतिक लाभ हुए होंगे मगर वैचारिक पराजय पर लगातार हो रही है। <clears throat> इन लोगों में इतनी बदहवासी हुई है कि स्वयं को वामपंथी कहलाने का चलन समाप्त हो गया है। इसका श्रेय विश्व भर में शरिया के लिए नारेबाजी कर रहे इस्लामी झंडा बरदारों, इस्लामी खिलाफत के लिए वैचारिक बवंडर खड़ा कर रहे हत्यारों को जाता है। अभी आईएसआईएस के अवसान से पहले आपने काफिरों को ज़िंदा जलाए जाते, तलवार से गर्दन उड़ाते, काले कपड़े पहने, अल्लाह अकबर के नारे लगाते लोगों के पच्चीसों व्हाट्सएप देखे होंगे। कुरान की आयतें लिखे काले झंडों को उड़ाते लोग उसी रास्ते पर चला दिए गए हैं जिस पर वो दुनिया को चला रहे थे। ये चिंता का विषय है कि 600 करोड़ से अधिक की जनसंख्या में 150 करोड़ की अल्पसंख्यक समूह का नेतृत्व, जिसे मुल्ला या मुल्लाओं को धन देने वाला वर्ग कहा जा सकता है, विश्व भर के अमुस्लिमों को या गैर मुस्लिमों को धर्म भ्रष्ट करने, मार डालने या जजिया वसूलने का स्वप्न देखता है। इन्हीं कुकर्मों ने, इन्हीं करतूतों ने विभिन्न देशों में फैले इस्लामी नेतृत्व के प्रति शांतिप्रिय सभ्य समाज को जगा दिया है। <clears throat> कुछ प्रश्न। विश्व में आज अमेरिका सबसे शक्तिशाली देश है। अमेरिका से पहले सबसे शक्तिशाली कौन था? उत्तर है ब्रिटेन। और ब्रिटेन से पहले विश्व शक्ति कौन था? इस्लाम। जी हाँ, विश्व में तुर्की की इस्लामी खिलाफत से ही 1914-1918 तक चले प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेज़ों ने सत्ता छीनी थी। प्रथम विश्व युद्ध के बाद अरब क्षेत्रों के कबीलाई शासकों को अंग्रेज़ों ने राष्ट्र के रूप में मान्यता दे दी। Saudi Arab, Jordan, Lebanon, Iraq, Iran, Syria, Yemen, फिलिस्तीन आदि जैसे देश उसी तुर्की खिलाफत के टुकड़े हैं। यहाँ इस्लाम और उसकी खिलाफत को समझना होगा। एक बात ध्यान रखिएगा, कई लोग मुखालिफत को खिलाफत समझ लेते हैं। खिलाफत खलीफा के राज्य क्षेत्र को कहते हैं जहाँ वो राज्य करता है। मुखालिफत का अर्थ है विरोध। कुछ मूढ़ पत्रकारों के कारण खिलाफत और मुखालिफत एक कर लिए गए ऐसा नहीं है। कुछ लोग अंग्रेज़ी के संदर्भ में से खलीफत कहते हैं, वो भी गलत लफ्ज है। सही शब्द खिलाफत है। खिलाफ, खलीफा मजहबी और राजनीतिक प्रमुख को कहते हैं और खिलाफत उसके राष्ट्र क्षेत्र को कहते हैं। इस्लाम में दीन यानी मज़हब और दौला यानी राजनीति बुरी तरह से गुथे हुए हैं। अपने प्रादुर्भाव के साथ ही मोहम्मद और उसके बाद के अन्य सभी खलीफा शक्ति संचय करते, लोगों की हत्याएँ करते रहे हैं। प्रारंभिक चार खलीफा अबू बकर सिद्दीक, उमर इब्न अल खत्ताब, उस्मान इब्न अफ़ान और अली इब्न अबी तालिब रहे हैं। इनमें से तीन अपने साथी मुसलमानों की तलवार का शिकार बने। अली के समय इस्लामी जगत शिया और सुन्नी धाराओं में बट गया। दोनों वर्ग अपने अपने अलग अलग खलीफा मानने लगे और लाखों मुसलमानों को काटते मारते हुए अंततः तुर्की की खिलाफत के अधीन हो गए। लोगों के ध्यान में आ रहा होगा कि मैं खलीफ, गांधी पर बात करने के लिए खिलाफत कहाँ से ले आया? अभी विषय आ रहा है। प्रथम युद्ध के, विश्व युद्ध के बाद इस्लामी खिलाफत का तिया पांचा हो गया, उसकी तिक्का बोटी हो गई। इसके विरोध में भारत, वर्तमान भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश में खिलाफत को वापस स्थापित करने की मुहिम चलाई गई। अंग्रेज़ों से भारत को स्वतंत्र करने का तब टूटा फूटा विचार रखने वाली कांग्रेस भी इस मुहिम से जुड़ गई। ये आंदोलन इंतहाई बेवकूफ़ी भरा, भयानक रूप से मूर्खतापूर्ण था। स्वयं सोचिए कि क्या इराक में बाथ पार्टी का शासन वापस लाने के लिए दिल्ली या भारत के किसी नगर में आमरण अनशन करना मूर्खतापूर्ण हास्यास्पद है कि नहीं? तो तुर्कों की अधीनता में अरब क्षेत्रों को वापस धकेलने का आंदोलन, और वो भी भारत में, न तुर्की में न अरबों के बीच में, करना मुक्तापूर्ण है कि नहीं? बंधुओं, ये कार्य गांधी ने किया। कांग्रेस को खिलाफत आंदोलन में धकेलने वाले गांधी थे। कांग्रेस और गांधी की छवि के लिए ये वाहियाती बहुत हानिकारक होती। अतः इस आंदोलन को कांग्रेस प्रणीत इतिहास में असहयोग आंदोलन कहा जाता है। जिसे असहयोग आंदोलन कहते हैं, वो अंग्रेज़ों का असहयोग नहीं था, वो खिलाफत को लाने वाला आंदोलन था। देश के पहले शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आज़ाद खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता थे। कांग्रेस में उनकी असंदिग्ध राष्ट्रीयता को इससे समझा जाता है कि उनकी माँ अरबी मूल की और पिता ईरानी मूल के मोहम्मद खैरुद्दीन थे। ये अरबी फारसी के विद्वान और शुद्ध मुल्ला थे। उन्नीस सौ बानवे में मरणों मरणों मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित मगर विदेशी माता पिता और स्वयं शुद्ध मुल्ला।
कांग्रेस और इस बेहूदगी को स्वीकार करने वाले हम सब धन्य हैं। कांग्रेस गांधी ने ही खिलाफत को वैचारिक आधार दिया। उनके अनुसार खिलाफत आंदोलन किसी व्यक्ति पर केंद्रित न होकर एक ऐसे विचार पर केंद्रित है जो एक लौकिक, आध्यात्मिक और राजनीतिक है। यदि तुर्क अपनी रक्षा नहीं कर सकते, यदि संसार के मुसलमान अपनी विचार शक्ति और सक्रिय सहानुभूति द्वारा तुर्कों का साथ नहीं दे सकते तो दोनों कष्ट उठाएँगे। कि गांधी के शब्द हैं। वीर धर्म यह है कि संकट की घड़ी में तुर्कों का साथ दिया जाए। यंग इंडिया, चार पाँच उन्नीस सौ इक्कीस, पृष्ठ छह सौ छप्पन। गांधी आगे कहते हैं, यदि हिंदू चाहते हैं कि मुसलमानों के साथ शाश्वत मैत्री स्थापित हो जाए तो उन्हें इस्लाम की रक्षा के यज्ञ में अपने आप को उनके साथ होम कर देना चाहिए। India and Pakistan, page number 219 लेखक बीवी कुलकर्णी। कांग्रेस में भी बहुत से लोग खिलाफत के विरोध में थे। खिलाफत के पक्ष में गांधी के रखे गए प्रस्ताव का विरोध C R Das, B C Paul, Annie Besant, C F Andrews, Rabindranath Tagore, Mohammad Ali Jinnah ji, Mohammad Ali Jinnah जैसे प्रमुख लोगों ने किया था। गांधी ने मनमानी करते हुए कांग्रेस को खिलाफत में धकेल दिया। अंग्रेज़ों ने गांधी को जुलू बोर युद्ध में अति सक्रियता से भाग लेने के लिए कैसर हिंद का पदक दिया था। गांधी ने साउथ अफ्रीका में रहते हुए स्थानीय लोगों के विरोध में कार्य किया था। इसी कारण अभी कुछ समय पूर्व वहाँ के लोगों ने गांधी की प्रतिमा स्थापित करने का उग्र विरोध किया, प्रतिमा तोड़ दी। उस कैसर अंग्रेज़ों के दिए कैसर हिंद पदक को लौटाते हुए गांधी ने लिखा, मेरे लिए सम्मान मूल्यवान रहे हैं, पर मैं उन्हें सहज भाव से तब तक धारण नहीं कर सकता जब तक मेरे मुस्लिम देशवासियों को उनकी भावना से किए गए अन्याय से कष्ट होता है। खिलाफत आंदोलन के प्रसंग में आज ऐसे की जो योजना आरंभ की गई है, उसके अनुसार मैं इन पदकों को लौटाने का साहस करता हूँ। History of freedom movement, page number 332 खंड 11 आर सी मजूमदार। तुर्की के राष्ट्रवादी नेता मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने 1922 में खलीफा को हटाकर अब्दुल मजीद अफंदी को स्थापित किया और उसके समस्त राजनीतिक अधिकार छीन लिए। तो खिलाफत कमेटी ने 1924 में विरोध प्रदर्शन के लिए एक प्रतिनिधिमंडल को तुर्की भेजा। मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने उन्हें भगा दिया और 3 मार्च 224 को खिलाफत का अंत कर दिया। इस प्रकार भारत का खिलाफत आंदोलन भी अपने आपस आप अपने आप समाप्त हो गया, मगर भारत में खिलाफत समाप्त नहीं हुई। केरल के खिलाफत के मुल्ला नेताओं ने स्थानीय मोपला मुसलमानों में प्रचार किया कि खिलाफत आंदोलन सफल हो गया और समय आ गया है कि सभी काफिरों को समाप्त कर दिया जाए और दारुल इस्लाम की स्थापना कर दी जाए।
मोहम्मद हाजी को खलीफा बनाकर मोपलाओं ने जिहाद शुरू कर दिया। इस जिहाद की भयंकरता का अनुमान इससे लगाएँ कि इसमें 2266 दंगाई पुलिस द्वारा मारे गए 1615 घायल हुए 5688 बंदी बनाए गए, अड़तीस हज़ार छह सौ छप्पन लोगों ने आत्मसमर्पण किया 1500 हिंदुओं की हत्या हुई 20,000 हिंदुओं को मुसलमान बनाया गया, करोड़ों की संपत्ति लूटी गई, हिंदू स्त्रियों का अपहरण और बलात्कार हुए। दो हज़ार दो सौ छियासठ दंग पुलिस द्वारा मारे गए 1500 हिंदुओं की हत्या हुई है। 1500 हिंदू की हत्या बहुत कम करके दिखाई गई है। हज़ारों हिंदू मारे गए थे। ये बात की जानकारी के लिए ठीक होगी कि कारगिल वॉर में केवल 527 जवान बलिदान हुए। 1971 के युद्ध में 3845 लोग बलिदान हुए। 1965 में 3000 जवान बलिदान हुए। हज़ारों लोग मारे गए। ये निहत्थे थे, असहाय थे, इनकी रक्षा करने वाला कोई नहीं था। डॉक्टर एनी बेसेंट ने लिखा है कि उन्होंने, यानी मोपलाओं ने जी भर के हत्याएँ की, लूटपाट की और उन सभी हिंदुओं को मार डाला अथवा खदेड़ दिया जिन्होंने अपना धर्म नहीं त्यागा। एक लाख लोगों को उनके घरों से खदेड़ दिया गया। उस समय उनके तन पर केवल उनके कपड़े ही थे, शेष सब कुछ छीन लिया गया। The future of Indian politics, page number 252 Annie Besant इनकी पुस्तक है। मालाबार की हिंदू महिलाओं ने तत्काल वायसराय की पत्नी लेडी रीडिंग को दिए गए प्रतिवेदन के शब्द देखें। हमारे जिन पूर्वजों ने, हमारे जिन परिजनों ने अपने पूर्वजों का धर्म त्यागने से इनकार कर दिया, उनके क्षत विक्षत परंतु बहुधा अधमरे शरीरों से कुएँ और तालाब पट गए। गर्भवती महिलाएँ खंड खंड में काट डाली गईं, उनके शव सड़क के किनारे और जंगलों में फेंक दिए गए। कैसा वीभत्स दृश्य था। जन्म गर्भ से अजन्मे शिशुओं के लोथड़े माताओं के क्षत विक्षत शवों से बाहर लटक रहे थे। हमारे मंदिरों को अपवित्र करके धराशायी कर दिया गया। देवी देवताओं की मूर्तियों को चूर चूर कर दिया गया। फूल मालाओं के स्थान पर उनके गले में गोमांस के लुथड़े लटका दिए गए। शंकर नायर जी की पुस्तक है गांधी एंड अनार्की page page number one three nine.
ये समझ में आता है कि गांधी का प्रभाव केरल में नहीं था, उनका लीडर नहीं था, होना चाहिए था, क्योंकि इन लोगों को उकसाया गांधी ने था। फिर भी आप कुछ नहीं कर सकते तो निंदा तो कर सकते हैं। इस सब के बाद भी गांधी,गांधी और कांग्रेस को खिलाफत के प्रश्न पर इस्लामियों की चिंता खाई जा रही थी। कांग्रेस कार्य समिति ने आधिकारिक प्रस्ताव स्वीकार किया जहां कार्यकारिणी मोपलों द्वारा की गई हिंसा की निंदा करती है, वहां ये भी बताना चाहती है कि उसके पास जो साक्ष्य है उससे पता लगता है कि मोपलों को असह्य उत्तेजनापूर्ण वातावरण मिला। ये किसने, हिंदुओं ने दिया था, अंग्रेजों ने दिया था? सरकार की ओर से और उसके द्वारा जो प्रतिवेदन प्रकाशित किए गए हैं उनमें मोपलों के अनुचित कामों के जो विवरण दिए गए हैं वो एक पक्षीय और उसमें बहुत नमक मिर्च मिलाया गया है। History of Congress page number 364 Pattabhi Sitaramayya, ये भी गांधी की तरह अवतार था। गांधी ने मोपला दंगाइयों के लिए स्वयं कहा, वे धर्मभीरु लोग हैं जो उसके लिए युद्ध कर रहे हैं जो उनके विचार में धर्म है, और उसी रीति से युद्ध कर रहे हैं जो उनके विचार में धर्म सम्मत है। यानी जिसे आप धर्म समझते हैं, जिसे दीन कहते हैं, जो आपका दीन आपके लिए कहता है, उसे आप स्वीकार करें। आप डकैत हैं और आप उपासना करते हैं तो डकैती और गले काटना आपका अधिकार है। वे धर्मवीर लोग हैं जो उसके लिए युद्ध कर रहे हैं जो उनके विचार में धर्म है, और उस रीति से युद्ध कर रहे हैं जो उनके विचार में धर्म सम्मत है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की किताब है पाकिस्तान, पृष्ठ संख्या 148। गांधी इस समय जीवित होते तो अभी दो वर्ष पहले श्रीलंका में ईस्टर के अवसर पर चर्चों और होटलों में किए गए इस्लामी विस्फोट करने वाले आतंकियों को धर्मभीरु कह देते जो उसके लिए युद्ध कर रहे हैं, जो उनके विचार में धर्म है, और उस रीति से युद्ध कर रहे हैं जो उनके विचार में धर्म है। नैरेटिव सेट करना, खराब नैरेटिव सेट करना बहुत बुरी चीज है। पाकिस्तान एक दिन में नहीं बना, लगातार हिंदू पौरुष को किनारे लगाया गया, ठिकाने लगाया गया। इस महापाप के प्रमुख लोगों में, उसके पापियों में गांधी थे, और लोग भी इसके जिम्मेदार हैं, मगर ये प्रमुख लोगों में से थे। कल फिर आपके समक्ष अगला कोई ये विषय लेकर आता हूं।